हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका बेयर, आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल में जिसका नाम है इन्फो बेयर। दोस्तों, काफ़ी दिन से मैंने आईटीसी के शेयर लेके रखे थे और मेरे जैसे काफ़ी लोग हैं जिन्होंने आईटीसी के शेयर लेके रखे हैं काफ़ी दिनों से। मैंने लेके रखे थे कुछ दो सौ साठ रुपये के प्राइस पे, जो अभी एवरेज करते हुए मैं लेके आकर के आया हूँ कुछ 98 के आसपास, 198 के आसपास। तो अभी भी काफ़ी मुझे गैप जो है वो कवर करना मैं चाहता था, कुछ 50 या 60 के आसपास मैं चाहता था कि एक 160 150 के आसपास अपने जो है शेयर को मैं दबा सकूँ। बट जो मैं हमेशा बोलता हूँ शेयर को एवरेज करना आपको अवॉइड करना चाहिए, तो उसी रूल को फॉलो करते हुए मैंने भी वही सोचा कि भाई अभी एवरेज नहीं करते हैं शेयर को, वही रोक देते हैं शेयर को 190 के आसपास, फिर देखेंगे इन फ्यूचर क्या होता है। 50 शेयर पड़े हुए हैं मेरे पास आईटीसी के, बट कुछ खास नहीं हो रहा था काफ़ी दिन से आईटीसी में, वही नीचे वाला प्राइस ऊपर वाला प्राइस उसी रेंज में जो है वो चल रहा था। मार्केट खराब है, कुछ बिजनेस हो नहीं पा रहा है आईटीसी का, बट इसी के चलते जो है एक अच्छी न्यूज़ आज आईटीसी में देखने को मिली हुई है। जिसने भी आईटीसी के शेयर जिनके भी पास है भाई लोग, आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है ये। न्यूज़ क्या है, क्या होगा, इसका क्या इम्पैक्ट होगा मार्केट में, कल के शेयर्स पे क्या हो सकता है, कल अगर ओपनिंग होती है तो आईटीसी के शेयर में आग क्यों लग सकती है। अभी आप जो स्क्रीन पे देख रहे हो जो थंबनेल बना हुआ है उस पर तो मैंने लिखा ही हुआ है कि भाई आईटीसी के शेयर में जो है आग लगने वाली है, और नीचे आप देखोगे तो उसमें लिखा हुआ है कि आईटीसी कंपनी खरीदेगा सनराइज फूड। क्या डील है, क्यों हुई, आ, क्या बेनिफिट होगा आईटीसी को इस डील से लेके, Sunrise Foods क्या कंपनी है, क्या करती है, पूरे डिटेल में बात करेंगे। वीडियो को बीच में ना छोड़िएगा आप, और अगर ऐसे ही आने वाले अपडेट्स आप चाहते हो आपको मिले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे हम लोग कोई टिप्स नहीं देते, कोई ट्रिक्स नहीं देते, मार्केट नॉलेज ज़रूर देते हैं, काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे हम लोग सिखाते ज़रूर है। तो आज के वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं क्या डील हुआ था आईटीसी और Sunrise Foods में। देखिए दोस्तों, न्यूज़ अपडेट ये था कि आईटीसी जो है वो डाइवर्सिफाइड बिजनेस एंटिटी है, और ये न्यूज़ संडे में आई थी कि ये जो सनराइज फूड प्राइवेट लिमिटेड है, एसएफपीएल, एक स्पाइसेस बनानी है, एक मसाला बनाने वाली कंपनी है, इसको खरीदने वाली है आईटीसी। ठीक है, ये एक अपने आप में बहुत बड़ी न्यूज़ है, क्योंकि एक तो मार्केट देखिए किस हिसाब से चल रहा है, और उसमें अगर काफ़ी सारी डील्स रिलायंस के हवाले से हमें देखने को मिल रही है, और एक यहाँ पे आईटीसी ने भी शायद वही स्टेप्स लेके कुछ आगे मार्केट अपना पोर्टफोलियो एक्सटेंड करने के हिसाब से जो स्पाइसेस के मार्केट में एंटर करने के लिए एक कंपनी को बाय किया है सनराइज फ़ूड प्राइवेट लिमिटेड। इस कंपनी में वो कोई शेयर नहीं खरीद रहे हैं, कुछ परसेंट के वो हंड्रेड परसेंट स्टेक खरीदने वाले हैं, यानी कि पूरी की पूरी कंपनी जो है वो आईटीसी खरीद रही है। देखिए बात को समझिएगा, कभी-कभी क्या होता है, जैसे फेसबुक ने जियो में टेन परसेंट खरीदा था या फिर विस्टा इक्विटी ने वन परसेंट खरीदा था, उसी तरह से यहाँ पे कोई परसेंट नहीं खरीदा जा रहा है, बल्कि पूरी की पूरी कंपनी यानी हंड्रेड परसेंट स्टेक जो है वो आईटीसी खरीदने वाली है, पूरी की पूरी कंपनी यहाँ पे खरीदी जा रही है। आईटीसी के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों ये देखिए आईटीसी का पहला मैं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री बता दूँ। यहाँ पे आईटीसी का जो नाम था वो पहले था इंपेरियल टोबैको, जिसको बाद में इंपेरियल टोबैको कंपनी कर दिया गया, फिर इसको इंडिया टोबैको कंपनी कर दिया गया, फिर इसको आईटीसी कर दिया गया। और हम सबको पता है जब भी आईटीसी के बारे में हम लोग सोचते हैं हमारे दिमाग में एक ही चीज़ आती है कि भाई आईटीसी मतलब सिगरेट बेचने वाली कंपनी, क्योंकि टोबैको यहाँ पे लिखा हुआ है। 81% जो बिजनेस या फिर रेवेन्यू आता है आईटीसी को वो सिगरेट और बीड़ी मार्केट से आता है। अब मेरे ख्याल से 81% जो है ये गिर के कुछ 78% हो चुका है, 72% के आसपास, तो 28% जो है वो अभी जो वो एफएमसीजी में एक्सपांड कर रहे हैं वहां से आ रहा है। अगर आप देखोगे तो 80% of the cigarette and beedi जो है वो एशिया से बिजनेस जो आ रहा है वो 81% होता है एशिया से। तो अप्रॉक्स 275 मिलियंस ऑफ कस्टमर्स है जो आईटीसी के टोबैको प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करते हैं, जिनसे जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो 11 बिलियन है, जो कि रुपीस में साढ़े सात लाख रुपीस करोड़ के आसपास, साढ़े सात लाख करोड़ के आसपास है। बहुत बड़ा रेवेन्यू है। कुछ ब्रांड्स मैं आपको बता दूं आईटीसी सिगरेट के, शायद आप अगर स्मोक करते हो तो आप भी इनके कस्टमर्स हो सकते हो। विल्स नेवी कट है, गोल्ड फ्लैग किंग है, गोल्ड फ्लैग प्रीमियम है, लाइट है, सुपर स्टार फ्लैग है, और इंडिया किंग्स भी इसमें आता है, और 555 भी शायद आपने सुना हो, सिल्क कट है, सीजर्स है, कैप्स्टन है, ब्रिस्टल भी शायद आपने सुना हो, प्लेयर्स फ्लैग, ड्यूक, रॉयल, काफ़ी सारे ब्रांड्स यहाँ पे आईटीसी के नेशनल एंड इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं। तो शायद आप अगर स्मोक करते हो तो इसमें से कोई आप एक जो है ब्रांड अगर इस्तेमाल करते हो तो आप ज़रूर आईटीसी के लिए एक कमाई का जरिया हो। और वही उसी तरह से कि अगर आपके पास आईटीसी के शेयर भी है तो आप अपने शेयर की वैल्यू खुद ही बढ़ा रहे हो। तो वो एक चीज़ है दोस्तों, एक सिगरेट में बहुत बड़ा जायंट है आईटीसी, 81% का अगर रेवेन्यू उससे आता है इसके साथ में आईटीसी की जो मैंने कहा कि 28 परसेंट का अभी जो मार्केट हुआ है एफएमसीजी सेक्टर में, उसको भी बता दूँ। देखिए, एक सेफ्टी मैचेस और अगरबत्ती में भी आईटीसी आता है, स्टेशनरी में भी आईटीसी है, पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स जो शैम्पूज सोप्स जो है, हेयर क्रीम और नो काफ़ी सारी उसमें भी आईटीसी है, फूड्स में भी आईटीसी आ चुका है और होटल्स तो है, आईटीसी होटल्स भी है, पेपर बोर्ड्स भी आईटीसी के आते हैं, पैकेजिंग प्रिंटिंग में भी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी आईटीसी है और डेयरी प्रोडक्ट्स में भी आईटीसी है। तो काफ़ी सारे वर्सटाइल एफएमसीजी रेंज जो है वो आईटीसी के पास है। ये था आईटीसी का थोड़ा सा बैकग्राउंड और प्रोडक्ट लाइन। अभी जो कंपनी एक्विजिशन कर रही है आईटीसी, जैसे कि Sunrise Foods, उसके बारे में थोड़ी बात करते हैं। Sunrise Foods बेसिकली दोस्तों स्पाइसेस बनाता है, ग्राउंड स्पाइसेस जो होते हैं, ब्लेंडेड स्पाइसेस जो होते हैं, मिक्स फूड स्पाइसेस जो होते हैं, वो सब जो है वो Sunrise Foods बनाता है। और ये कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है दोस्तों, 600 करोड़ का जो है यहाँ पे एक टर्नओवर है कंपनी का लास्ट ईयर का, मतलब एक बहुत बड़ा टर्नओवर अमाउंट यहाँ पे कंपनी का बिजनेस करता है। ठीक है, तो कोई छोटी मोटी कंपनी यहाँ पे बाय नहीं की जा रही, 600 करोड़ की कंपनी आईटीसी बाय करने वाली है। अभी इनका प्रोडक्ट लाइन अगर आप देखोगे, प्रोडक्ट लाइन में सिर्फ एक ही प्रोडक्ट आता है, वो है स्पाइसेस। मतलब बहुत ही फोकस्ड है कंपनी और ये कंपनी जो है अपने आप में एक मार्केट लीडर है उसी सेक्टर की। अगर आप यहाँ पे डील अपडेट देखोगे तो एक बार फिर एक डाइवर्सिफाइड कंपनी जो Sunrise Foods के यहाँ पे बाय करने वाली है और जो अप्रॉक्स अमाउंट जो है वो डिस्कस तो नहीं किया, डिस्क्लोज नहीं की हुई है बाय की, बट एक्सपर्ट के हिसाब से जो अमाउंट निकल के आएगा वो होगा 1800 करोड़ या 2000 करोड़ के बीच में कहीं पे ये अमाउंट होगा जो आईटीसी Sunrise Foods के लिए पे कर रहा है। अंडरस्टैंडिंग दोस्तों यहाँ पे है कि अगर आप एक समझ लोगे कि Sunrise Foods जो है वो एक 70 इयर्स की कंपनी है जो ईस्टर्न इंडिया में जो एक जायंट के हिसाब से, एक मार्केट लीडर के हिसाब से काम करती है, जो अपना ब्रांड हेरिटेज और अपना ब्रांड नेम जो हो वहाँ पे काफी अच्छी तरह से बना चुकी है। यही सोच के आईटीसी ने जो इसमें इंटरेस्ट दिखाया था और ओवर द ईयर्स देखिए उन्होंने एक लॉयल कस्टमर्स कमा चुके हैं, फ्रेंचाइजी यूनिट वहाँ पे है, पूरा लॉजिस्टिक सिस्टम्स वहाँ पे बना हुआ है, लोगों को रीजनल टेस्ट और प्रेफरेंसेस वहाँ पे इनको पता है। तो इससे होने वाला होने क्या वाला है, आईटीसी का आने वाला जो बिजनेस है ये बहुत इजी होगा। आईटीसी को यहाँ पे कुछ ज्यादा करना नहीं होगा, सब कुछ वेल सेटल्ड है। और अगर आप देखोगे आईटीसी की जो प्रोडक्ट लाइन है वो भी आईटीसी इस चैनल के थ्रू जो है वो अपने अदर प्रोडक्ट को भी बेच सकती है, यानी Sunrise Foods से तो बिजनेस मिलेगा ही मिलेगा, बट आईटीसी का जो बिजनेस है वो भी काफी ज्यादा बढ़ने वाला है यहाँ पे, क्योंकि यूज चैनल है, ऑलरेडी लॉयल कस्टमर्स है, अगर उनको और भी प्रोडक्ट अगर पिच कर दे तो वो डेफिनेटली खरीदने वाले हैं। तो पक्का यहाँ पे बिजनेस जो आईटीसी का बढ़ने वाला है अदर नेट सेम नेटवर्क के थ्रू से अपने प्रोडक्ट को बेचेंगे तो। अभी यहाँ पे देखिए और एक चीज क्या है, यहाँ पे भी वही चीज है कि पोर्टफोलियो जो है उनका वो ऑलरेडी अभी वो एक चीज से वर्सटाइल हो जाएगा। मतलब जो अगरबत्ती थी, जो आईटी सेक्टर था, जो फूड्स में थे, जो डेयरी प्रोडक्ट्स में थे, वो अभी आईटीसी स्पाइसेस में आ जाएगा। मतलब पोर्टफोलियो में और एक नया प्रोडक्ट लाइन उनका ऐड होने जा रहा है। तो ये डेफिनेटली उनके रेवेन्यू में और आने वाले प्रॉफिट्स में भी प्लस करते जाएगा, ये माइनस करने वाला है नहीं, क्योंकि स्पाइसेस जो है वो रेगुलर हमेशा लगने वाले प्रोडक्ट्स है, सब लोग हमेशा स्पाइसेस खरीदते ही है। अभी यहाँ पे आप देखोगे, जैसे मैंने ये कहा कि वो जो है सप्लाई चेन कैपेबिलिटीज की बात जब आती है कि Sunrise Foods के नेटवर्क थ्रू आईटीसी अपने प्रोडक्ट बेचेगा ही बेचेगा, लेकिन अपने जो नेटवर्क्स है उन नेटवर्क के जरिए भी सनराइज का फूड्स का जो स्पाइसेस है जो अभी आईटीसी के नाम पे हो जाएगा तो आईटीसी भी उसे बेचेगा। अगर आप देखोगे, मैंने कहा था कि सिर्फ ईस्टर्न इंडिया में जो है Sunrise Foods का काफी अच्छा बिजनेस है, वहां पे मार्केट लीडर है, लेकिन रेस्ट ऑफ द साउथ अगर ईस्ट छोड़ देंगे तो साउथ है, वेस्ट है, नॉर्थ है, यहाँ पर आईटीसी का अच्छा गियर है। तो आईटीसी जो है वहां का जो स्पाइसेस है वो इन तीन साइट्स में भी बेच सकता है, मतलब बेचेगा, हंड्रेड परसेंट बेचेगा। और जब वो स्पाइसेस यहाँ पे बिकेगा तो डेफिनेटली एक अच्छा रेवेन्यू भी जनरेट करेगा, क्योंकि आईटीसी का नेटवर्क और सप्लाई चेन बहुत बड़ा है। तो यहाँ पे डेफिनेटली एक रेवेन्यू है जो 600 करोड़ की कंपनी है, जो 600 करोड़ का रेवेन्यू होने वाला था वो बढ़ के मे बी 1200 या 1500 करोड़ तक भी जा सकता है, ठीक है। तो ये अभी पूरी अंडरस्टैंडिंग थी। कंपनी ने जो है Sunrise Foods को खरीदा हुआ है, कंपनी ने जो एस्टिमेटेड अमाउंट आ रही है वो कुछ 1800 या 2000 के बीच में आ रही है। कंपनी को होने वाले फायदे इस तरह से हैं कि कंपनी को एक तो लॉयल कस्टमर्स मिल जाएंगे, फ्रेंचाइजी चेन मिल जाएगी, सप्लाई चेन मिल जाएगी, अपनी कंपनी के पोर्टफोलियो में और एक जो है प्रोडक्ट लाइन बढ़ जाएगा। एग्जिस्टिंग सप्लाई चेन के यहाँ से होगा क्या कस्टमर से आईटीसी जो है अपने वाले प्रोडक्ट भी उन कस्टमर्स तक पहुंचा सकती है और अपने जो सप्लाई चेन है वहां उसको यूज करके आईटीसी जो है Sunrise Foods के प्रोडक्ट को भी बेच सकता है। यानी यहाँ पे बहुत बड़ा रेवेन्यू ग्रोथ हमें देखने को मिल सकता है आने वाले कुछ समय में। तो यहाँ पे सजेशन ये है मेरी तरफ से कि अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए भी आईटीसी खरीदना चाहते हो तो कल का मार्केट देखकर, बात को समझिए, कल का मार्केट देखकर आप खरीदना या नहीं खरीदना उसके बारे में जरूर सोचिएगा, क्योंकि पेंडेमिक है। रिलायंस ने भी काफी सारी अभी तक डील्स कोई की हुई है, बट रिलायंस में उतना हाइक हमें देखने को नहीं मिला, बट यहाँ पे हमें जरूर देखने को मिलेगा कुछ ना कुछ नया। नजर जरूर रखिएगा दोस्तों। और अगर बाय अपॉर्चुनिटी आपको दिखाई देती है तो डेफिनेटली बाय करना एक बहुत ही सही डिसीजन होगा।
क्योंकि आईटीसी सॉरी आईटीसी एक ऐसी कंपनी है जिसके शेयर्स आप हमेशा भी अगर अपने पास मेंटेन करते हो तो आने वाले फ्यूचर में आपको बहुत अच्छी तरह से की ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल सकती है। और इस डील के बाद तो 100 परसेंट वो ग्रोथ आपको देखने को मिल ही जाएगी। शॉर्ट टर्म के लिए तो मैं बिल्कुल इसे सजेस्ट करता हूँ, शॉर्ट टर्म के लिए आप बिल्कुल इसे बाय कर सकते हो। बट कोई भी डिसीजन लेने से पहले दोस्तों आप अपना स्टडी जरूर कीजिएगा, अपने कंसल्टेंट से जरूर पूछिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, लगा अगर चैनल आपको बहुत ही इंफॉर्मेशन दे सकता है आने वाले फ्यूचर में, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेगा अगर आप बेल को क्लिक करोगे। वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, शायद उनके पास अगर आईटीसी शेयर हो, खरीदना चाहते हो तो इससे बढ़िया में एक मौका जो है दोस्तों वो नहीं मिलेगा। आज इस वीडियो को यही रोकते हैं दोस्तों। Thank you very much.